Hlw friends, तो आज हम जो class 12 chemistry का जो Chapter 7 तक पढ़ चुके हैं, आज हम पढ़ने वाले हैं Chapter 8 उपसहसंयोजन यौगिक के बारे में, ठीक है। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड चैप्टर का नाम है, ठीक है। तो आज हम इसमें कोऑर्डिनेशन कंपाउंड होते क्या हैं और आपके इसमें लिगेंड क्या होते हैं, ठीक है, लिगेंड के बारे में भी जानेंगे, ठीक है। केंद्रीय परमाणु क्या होता है, लिगेंड क्या होता है आपका, और एकदन्तुर, व्दिदन्तुर और बहुदन्तुर लिगेण्ड के बारे में भी, ठीक है, एकदन्तुर, व्दिदन्तुर, उभयदंतुर लिगेण्ड के बारे में भी बहुत ज़्यादा आसानी से देखने वाले हैं। तो भाई वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना। तो चलिए शुरू करते हैं, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पढ़ते हैं पहले, ठीक है। तो देखो बात करें class 12 chemistry का Chapter 8, नाम है चैप्टर का उपसहसंयोजन यौगिक कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो पहले बात कर लेते हैं कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड होता क्या है। तो देखो बात करें कोऑर्डिनेशन कंपाउंड क्या होता है, तो देखो कहा गया आपसे उपसहसंयोजन यौगिक के बारे में कि वे योगात्मक यौगिक, मतलब वे योगात्मक यौगिक जो ठोस एवं जलीय विलयन दोनों में स्थायी होते हैं, ये इसकी परिभाषा है कि वे यौगिक, वे कौन से यौगिक, योगात्मक यौगिक, वे योगात्मक यौगिक, यौगिक जो ठोस एवं जलीय विलयन दोनों में स्थायी होते हैं उपसहसंयोजन यौगिक कहलाते हैं। तो देख सकते हो उपसहसंयोजन यौगिक का एग्जाम्पल आपको नीचे दिया गया है, जैसे हमने लिखा के फोर एफ ई सी एन का होल, सॉरी ये जो सिक्स आपका लिखा है ये बाहर होता है यहाँ पे, ठीक है, के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स, मतलब छः सी एन इस पर लगे हैं, ये बात होती है, ठीक है। के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स। आप बात करें जो आपको फॉर्मूला दिख रहा है ये आपका होता है उपसहसंयोजन यौगिक, ठीक है। इस टाइप से जो यौगिक बनते हैं उन्हें आप उपसहसंयोजन यौगिक कहते हो, जिनमें आपका केंद्रीय परमाणु होता है। देख सकते हो ये जो आपका ये लगा हुआ है एफ ई, ये आपका कहलाता है केंद्रीय परमाणु, जिसे इंग्लिश में सेंटर एटम कहते हैं, ठीक है। और ये जो आपका इस केंद्रीय परमाणु से छः सी एन जुड़े हुए हैं, सी एन कितने जुड़े हुए हैं, छः, तो इसे हम कहते हैं लिगेंड, ठीक है। देख सकते हो इसे कहते हैं हम लिगेंड, और ये पूरे हमारे क्या कहलाते हैं, उपसहसंयोजन यौगिक। तो देखो कुछ नहीं, एकदम आसान है, ये उपसहसंयोजन यौगिक हम जान गए। तो इस पे ये जो आपका ये अंदर लगा हुआ है ये आपका, ये आपका मेन एटम कहलाता है, कह सकते हो केंद्रीय परमाणु कहलाता है, ठीक है, सेंटर एटम कहलाता है। और ये जो आपका छः सी एन इससे जुड़े हुए हैं, ये जो छः सी एन आप देख रहे हो इससे जुड़े हुए, इन्हें कहते हैं लिगेंड। इन्हें किस नाम से जाना जाता है, लिगेंड। और ये जो आपका के फोर है, ठीक है, ये आपका देखो के, के आप जानते हो प्लस होता है, तो ये क्या है, धनायन। अगर इधर कोई लगा होता तो वो ऋणायन होता है, ठीक है। तो अभी वो आगे बात करेंगे, अभी देख लो इसे कहते हैं उपसहसंयोजन यौगिक, ये आपका केंद्रीय परमाणु होता है और ये होता है क्या, लिगेंड, ठीक है। तो इतनी बात तो क्लियर हो गई कि क्या होते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो आप देख सकते हो परिभाषा ये थी। आप बात करते हैं इसकी उपसहसंयोजन संख्या। अब ये जो आपका उपसहसंयोजन यौगिक है इसकी उपसहसंयोजन संख्या क्या होती है, तो देखो ये जो उपसहसंयोजन संख्या ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है, ठीक है, बहुविकल्पी क्वेश्चन में कि उपसहसंयोजन संख्या मतलब किसी धातु का आपको दिया जाएगा, इसकी उपसहसंयोजन संख्या बताओ तो आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो केंद्रीय धातु परमाणु से जुड़े एक दंती लिगेंडों की संख्या उसकी उपसहसंयोजन संख्या कहलाती है। परिभाषा में क्या कहा गया, केंद्रीय धातु परमाणु से जो लिगेंड जुड़े होते हैं उनकी संख्या उपसहसंयोजन संख्या कहलाती है। देख सकते हो एग्जाम्पल हमने वही वाला लिया, के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स। तो देख सकते हो इसमें एफ ई हमारा क्या है, सेंटर आइटम है, ठीक है, केंद्रीय परमाणु है।
और सी एन क्या है, लिगेंड। तो क्या कहा गया परिभाषा, परमाणु से जुड़े केंद्रीय धातु परमाणु से कितने आपके लिगेंड जुड़े हुए उनकी संख्या। तो कितने लिगेंड जुड़े हुए, देखो ये केंद्रीय परमाणु कौन सा हमारा एफ ई, एफ ई हमारा क्या है, केंद्रीय परमाणु है। इससे कितने लिगेंड जुड़े हुए हैं देख सकते हो, छह लिगेंड। तो छह लिगेंड जुड़े हुए तो वही संख्या उपसहसंयोजन संख्या कहलाएगी, इसलिए इसकी उपसहसंयोजन संख्या क्या हो गई, छह। तो एकदम आसान है, केंद्रीय धातु परमाणु से जुड़े जो एक दंती लिगेंडों की संख्या होगी, लिगेंड कितने जुड़े थे, छह जुड़े थे, तो छह लिगेंड जुड़े तो उपसहसंयोजन संख्या भी कितनी हो गई, छह, ठीक है। तो ये बात होती है आपकी उपसहसंयोजन संख्या की। आप बात कर लेते हैं लिगेंड की परिभाषा की। तो अभी तो जान गए केंद्रीय धातु परमाणु से जो जुड़ता है उसे लिगेंड कहते हैं। परिभाषा देखो, कह रहा वे परमाणु अणु या आयन जो उपसहसंयोजक यौगिक में केंद्रीय धातु परमाणु को इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करके उससे उपसहसंयोजन बंध द्वारा बंध बनाते हैं, लिगेंड कहलाते हैं। मतलब कि ये जो आपके एफ ई से छः सी एन जुड़े हुए हैं, ये आपके किस प्रकार जुड़े हुए हैं, उपसहसंयोजन बंध द्वारा। कैसे बंध द्वारा, उपसहसंयोजक बंध द्वारा जुड़े होते हैं। और कैसे जुड़ते हैं, इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करके। इन पे इलेक्ट्रॉन का एक युग्म होता है, इसको प्रदान करके ये इससे उपसहसंयोजक बंध द्वारा जुड़ते हैं, ठीक है। कैसे जुड़ते हैं, उपसहसंयोजक बंध द्वारा। तो ये बात होती है, ठीक है। लिगेंड कहलाते हैं। कहा गया वे परमाणु अणु या आयन जो उपसहसंयोजक यौगिक में केंद्रीय धातु परमाणु को इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करके उससे उपसहसंयोजक बंध बनाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं भैया, लिगेंड। तो ये बात होगी उपसहसंयोजन संख्या की और लिगेंड की। आप बात कर लेते हैं लिगेंड के प्रकार जो हैं आपके, एकदन्तुर लिगेंड, द्विदंतुर और बहुत वो सॉरी उभयदंतुर लिगेंड, ठीक है। तो ये भी पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो देखो कहा गया एकदन्तुर लिगेंड, तो जो केंद्रीय धातु परमाणु को एक एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म दान करके उपसहसंयोजक बंध बनाता है उसे एकदन्तुर लिगेंड कहते हैं। देखो लिगेंड की परिभाषा थी कि लिगेंड की परिभाषा क्या है कि वे परमाणु अणु या आयन जो उपसह उपसहसंयोजक यौगिक में केंद्रीय परमाणु को इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करके उससे उपसहसंयोजक बंध बनाते हैं। तो एकदन्तुर लिगेंड में आप कहोगे एक इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करके जो बनाए उसे एकदन्तुर, जो दो बनाए वो द्विदंतुर। देखो परिभाषा, जो केंद्रीय धातु परमाणु को एक एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करके बंध बनाता है, कौन सा उपसहसंयोजक बंध बनाता है, तो उसे हम कौन सा कहते हैं, आपका एकदन्तुर लिगेंड कहते हैं। तो उसे हम कौन सा लिगेंड कहते हैं, एकदन्तुर लिगेंड कहते हैं। देख सकते हो आप, जो केंद्रीय धातु परमाणु से एक एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म दान करके उपसहसंयोजक बंध बनाता है, ठीक है। एग्जाम्पल देख सकते हो एन एच थ्री और आपका सी एल माइनस, और भी एग्जाम्पल हो सकते हैं, ठीक है। तो देख सकते हो जहाँ पे आपको पता है नाइट्रोजन के ऊपर दो मतलब इलेक्ट्रॉन का एक युग्म उपस्थित होता है, ठीक है, ये दो है। और इसी प्रकार ये जो निगेटिव, तो निगेटिव में तो आपको पता है जहाँ पे निगेटिव उसने क्या किया है, इलेक्ट्रॉन अब इलेक्ट्रॉन क्या किया, उसके पास इलेक्ट्रॉन कहीं बाहर से आया तो उसका मतलब दो इलेक्ट्रॉन है उसके पास, ठीक है। तो दो इलेक्ट्रॉन उसके पास है। निगेटिव का मतलब जहाँ भी आपको निगेटिव दिखे आप जान जाओगे उसके पास दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो इसके पास कितने, दो इलेक्ट्रॉन, तो जिसके पास एक इलेक्ट्रॉन युग्म हो उसे एकदन्तुर लिगेंड कहते हैं। आप बात करें द्विदंतुर लिगेंड की, तो जिसके पास दो इलेक्ट्रॉन युग्म हो उसे द्विदंतुर लिगेंड कहेंगे। मतलब दो इलेक्ट्रॉन युग्म हो और वो क्या करे, केंद्रीय परमाणु से उपसहसंयोजक बंध द्वारा जुड़े तो उसे क्या कहते हैं, द्विदंतुर लिगेंड। तो परिभाषा ये लिख लेना, बस दो एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म, ठीक है। तो देख सकते हो हमने एग्जाम्पल लिया एथिलीन डायमीन, ठीक है, तो दोनों फॉर्मूला एक ही है, चाहे आप इस तरह से लिखो चाहे इस तरह से लिखो, ठीक है। तो देखो एथिलीन डाई अमीन है, देख सकते हो आप, एक इलेक्ट्रॉन युग्म ये है, एक इलेक्ट्रॉन युग्म ये है, तो दो इलेक्ट्रॉन युग्म है, देख सकते हो आप। इलेक्ट्रॉन युग्म कितने, तो दो। तो जब ये आपके केंद्रीय धातु परमाणु से उपसहसंयोजक बंध बनाएगा तो कैसा लिगेंड कहलाएगा, द्विदंतुर लिगेंड। आप बात करते हो उभयदंतुर लिगेंड की, तो देख सकते हो S C N, S C N मतलब थायोसाइनेट आयन, ठीक है, एस सी एन है आपका। और ये आपका सी एन देख सकते हो, सी एन भी है, सी एन में भी दो केंद्रीय धातु परमाणु, मतलब कि दोनों तरफ इलेक्ट्रॉन के युग्म उपस्थित, इधर भी इलेक्ट्रॉन युग्म, इधर भी इलेक्ट्रॉन युग्म, इसी प्रकार इसमें भी इधर इलेक्ट्रॉन युग्म और इधर भी इलेक्ट्रॉन युग्म। तो इससे क्या होगा, देख सकते हो एम जो है आपका केंद्रीय धातु परमाणु, मतलब एग्जाम्पल लिया गया है, इसमें कोई भी आ सकता है, जैसे एफ ई कोई भी, ठीक है। तो अभी ये एग्जाम्पल के तौर पर एम है, एम रखा गया है, ठीक है। एम से एस सी एन जुड़ा है तो एस सी एन इधर से भी जुड़ सकता है, देख सकते हो एस से भी आपका ये मतलब ये जो एस है थायो वाला, इससे भी आपका ये केंद्रीय धातु परमाणु जुड़कर जुड़कर उपसहसंयोजन यौगिक बना सकता है। और ये जो आपका नाइट्रोजन है इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन युग्म पड़ा हुआ है, तो ये भी क्या कर सकता है, ये भी क्या कर सकता है, ये भी आपका उसके केंद्रीय धातु परमाणु के साथ जुड़कर क्या बना लेगा, उपसहसंयोजक यौगिक। तो मतलब इसमें इधर से भी आपका उपसहसंयोजक यौगिक बन सकता है और इधर से भी, क्योंकि नाइट्रोजन भी बना सकता है, क्योंकि इसके पास भी इलेक्ट्रॉन युग्म है। एस सी एन ऐसे है, ठीक है, देख सकते हो इसके पास भी इलेक्ट्रॉन युग्म, इसके पास भी इलेक्ट्रॉन युग्म, तो ये दोनों इधर से भी बनवा सकते हैं उपसहसंयोजन यौगिक और इधर से भी। तो इस कारण इस लिगेंड को उभयदंतुर लिगेंड कहते हैं। तो देख सकते हो ये बात थी एकदन्तुर लिगेण्ड, द्विदंतुर लिगेण्ड, बहुदंतुर, सॉरी उभयदंतुर लिगेण्ड की। तो भाई ये चैप्टर था आपका, चैप्टर का पहला वीडियो था उपसहसंयोजन यौगिक का। तो आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा। हमने देखा इस पे लिगेंड क्या होता है, उपसहसंयोजन संख्या, सब कुछ बहुत ज़्यादा आसानी देखा। तो भाई अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video.